फ्रेंड्स, आपने भी देखा होगा फेसबुक पेज के ऊपर बहुत सारे ग्रुप्स लोगों ने बना रखे हैं, उनके ऊपर अच्छे खासे मिलियंस में भी फॉलोअर्स हैं, बीस हज़ार फॉलोअर भी, पचास हज़ार फॉलोअर भी, और उन ग्रुप्स के थ्रू दोस्तों बहुत अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं। उनको चाहे रेंट पे देके चाहे किसी तरीके से भी, इसके बहुत सारे प्रोसेस होते हैं Facebook page के ऊपर ग्रुप बना के अर्निंग करने। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बिल्कुल सिंपल स्टेप्स में ये बताऊंगा फेसबुक पेज के ऊपर एक ग्रुप कैसे बनाते हैं और जो भी इसकी जितनी भी इंपॉर्टेंट Settings होती है सारी दोस्तों जीरो से लेके और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तक बात करेंगे। फ्रेंड्स अगर लास्ट में यार वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो दोस्तों चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पे। ये देखिए जैसे मैंने अपना फेसबुक ओपन किया और यहाँ पे जैसे इस थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं आपको बड़ी आसानी से दिख रहा होगा, और यहाँ पे ये देखिए आपको एक ग्रुप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों बहुत ही Knowledgeable वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। आप चाहो तो खुद का ग्रुप बना सकते हो। जैसे your group पे क्लिक करते हैं, इसकी जो भी इंपॉर्टेंट Settings होती है मैं सारी आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। ये देखिए ये नीचे तो वो ग्रुप है जो मैंने जिनको ज्वाइन कर रखा है। यहाँ पे आपको क्रिएट ग्रुप का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा बड़ी इजीली दोस्तों। अब जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं ये देखिए नेम your group, आप यहाँ पे अपना ग्रुप का नाम बिल्कुल सोच समझ के रखना, जिस हिसाब से जो कंटेंट आप उस पर अपलोड करोगे उस हिसाब से। मैं एग्जांपल के लिए जैसे एंटरटेनमेंट मूवीज लिख देता हूँ, और अब आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे प्राइवेसी का। जो भी स्टार्टिंग में आपका नया ग्रुप है तो आपको हमेशा यहाँ से इसको पब्लिक ही सेलेक्ट करना है। अगर आप इसको प्राइवेट करना चाहते हो तो प्राइवेट पे भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल नया ग्रुप है तो हमेशा आपको इसको पब्लिक पे ही रखना है। तो ही दोस्तों आपकी ऑडियंस जुड़ेगी, इसके ऊपर आपके ज़्यादा से ज़्यादा जो भी है वीडियो शेयर करेंगे आपके ग्रुप के ऊपर। अब देखिए मैं इसके अंदर एक चीज़ बताता हूँ, your group has been created, ये ग्रुप तो बन चुका है। अब ये देखो इसमें बोल रहा है कि आपका बिल्कुल नया ग्रुप, तो आप इस पर डायरेक्ट फॉलोअर्स कैसे बढ़ा सकते हो। ये देखिए जो मेरे इस फेसबुक पेज के ऊपर जो मेरे फॉलोअर्स है वो सारी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। जो भी है आप चाहो तो इनको सबको इन्विटेशन भेज सकते हो, ये आपके ग्रुप पे भी ऐड हो जाएंगे। और चाहो तो आप इनमें जो आपका मन करे उनको सेलेक्ट करके जस्ट इन्वाइट पे क्लिक करना और इन्विटेशन सेंड हो जाएगा और वो आपके इसको भी ग्रुप को भी फॉलो करना स्टार्ट कर देंगे। ये देखिए जैसे उस पर क्लिक किया, अब आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा अपलोड your photo. आप जो भी अपने ग्रुप के ऊपर जो फोटो कवर फोटो लगाना चाहते हो, मैं एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लो ये मूवी क्लिप्स का कोई रखा था, इस तरीके से मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये कर देता हूँ save. Uploading your cover photo. जैसे ही कवर फोटो दोस्तों इसमें दो तीन सेकंड का टाइम लगेगा क्योंकि मैं बिल्कुल आपको लाइव दिखा रहा हूँ ये इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे इसका कवर फोटो आ चुका है और अब आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। मैं इसकी जितनी भी इंपॉर्टेंट Settings होती है सारी बताने वाला हूँ आप लोगों के साथ। ये देखिए add a description, describe your group. आप इस ग्रुप पे किस तरीके के कंटेंट अपलोड करोगे, किस तरीके के नहीं करोगे, इसके बारे में एक स्वीट सा अच्छा सा शॉर्ट सा डिस्क्रिप्शन आपको लिखना है। ये देखिए जैसे मैं इसमें लिख देता हूँ entertainment, movies, funny, movie clips, reels, इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंगली लिखना जो आपको लिखना है सोच समझ के बड़े हिसाब से। जैसे इसमें मैंने ये लिख दिया और अब देखिए इसके अंदर मैं जस्ट नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। फ्रेंड्स ये लिखना आपको बहुत अट्रैक्टिव है, इस चीज़ का ध्यान रखना जिस हिसाब से मैंने जस्ट एग्जाम्पल के लिए बताया आपको।
आप इसमें सोच समझ के जो भी आपका ग्रुप का हिसाब से कंटेंट आप अपलोड करो। और जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक किया, ये देखिए share why you created your group, ये आपसे एक पोस्ट कर सकते हो कि आपने ये ग्रुप क्यों बनाया है, इसके ऊपर आप किस तरीके कंटेंट अपलोड करोगे, किस तरीके के नहीं करोगे। इसमें आप एक पोस्ट शेयर कर सकते हो लिख के, एक वेलकम पोस्ट बोल लो उसको, जस्ट सिंपल जैसे मैं इसमें लिख देता हूँ। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको क्या करना है और क्या नहीं। ये इसमें जैसे मैं लिख देता हूँ hello friends welcome to my new group, इस तरीके से आप चाहो तो इस तरीके से भी एक पोस्ट शेयर कर सकते हो माई न्यू ग्रुप। ये एक फॉर्मेलिटी के लिए होती है, आप इसको, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपको ये पोस्ट तो शेयर करनी ही होगी अच्छे तरीके से इसको लिख के। जस्ट इस पे और लिखेंगे और इसको कर देंगे पोस्ट। मैं पहले बैक पे चलता हूँ क्योंकि मैं इसको अभी पोस्ट नहीं कर रहा हूँ। ये देखिए मैंने डिस्कार्ड पोस्ट कर दी है, ये आप लोगों की नॉलेज के लिए मैंने बता दिया था। और ये देखिए अब बिल्कुल ये बनके तैयार हो चुका है एक आपका Facebook Group. अब मैं इसके अंदर बता देता हूँ जो इंपॉर्टेंट Settings होती है वो क्या होती है। सबसे पहले तो ये नॉर्मल चीज़ें आपको दिख रही होगी, ये create a post, invite people to join, share group, ये चीज़ें तो बहुत कॉमन सी है, इनके नाम से ही पता चल रहा है, आप बड़ी इजीली इनको समझ सकते हो। इनवाइट पीपल टू ज्वाइन वो मैंने बता ही दिया था, वहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं। जो भी आपके इस Facebook page के ऊपर जो फॉलोअर्स हैं इनको सबको चाहो तो आप इन्विटेशन भेज सकते हो या मेल के थ्रू भी कर सकते हो या शेयर वाया क्यूआर कोड। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, इनमें आपको जो अच्छा लगे उसको सेलेक्ट करिए और यहाँ से आपको ये करना बहुत ज़रूरी है, तो ही जल्दी से आपके जो Facebook Group है उसके ऊपर भी फॉलोअर्स बढ़ जाएंगे। अब दोस्तों थोड़ी सी बात कर लेते हैं और ये देखिए राइट कॉर्नर में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, जस्ट इस पर क्लिक करते हैं। ये एक सेटिंग का ऑप्शन है, मैं इसके अंदर बता देता हूँ वो क्या क्या इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है। सबसे पहले तो ये एक बैनर का है, ये इसके ऊपर देख लीजिए अपलोड फोटो, ये आपकी नॉलेज के लिए मैं बता देता हूँ। यहाँ से आप जो भी आप बैनर रखना चाहो इस पर सेट कर सकते हो। मैं इसमें अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, जस्ट उस कोने वाली चीज़ पे चलते हैं, कॉर्नर पे Settings वाले पे, और अब देख लीजिए इसकी जो most top most important Settings होती है वो क्या क्या होती है। ये देखिए ये जैसे ओपन होके आ गया, इसमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको एक ग्रुप सेटिंग करके। अब हमें अपने इस ग्रुप की सेटिंग करनी है, मैं बता देता हूँ इसके अंदर जो मोस्टली जो मेन मेन है दोस्तों मैं बता देता हूँ आपको। ये देखिए name and description, cover photo, new member info, ये तो बहुत कॉमन सी सेटिंग है। एक ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये देखिए प्राइवेसी। आप इसको जब चाहे इसको प्राइवेट भी कर सकते हो, पब्लिक भी कर सकते हो। मान लो आपके अच्छे खासे फॉलोअर्स बढ़ जाते हैं और बाद में इसको आप पब्लिक नहीं रखना चाहते, प्राइवेट करना चाहते हो, वही ऑटो अप्रूवल वाली बात है। अगर आप चाहते हो इसको जो एडमिन अप्रूव करे वही लोग पोस्ट कर पाए उस हिसाब से, तो इसको जस्ट सिंपल हमेशा आपको अभी तो फिलहाल तो पब्लिक ही रखना है। प्राइवेट ग्रुप आप इसमें जब ये ग्रो हो जाए तब आप कर सकते हैं। जैसे ही मैंने पब्लिक पे सेलेक्ट किया और ये बैक चलते हैं। अब देखिए इसमें आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, ये हाइड ग्रुप। ये आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूँ, ये विजिबल रखना चाहते हो या हाइड करना चाहते हो आपको लगता है, तब भी आपका जो मन करे इसको विजिबल कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं। ये ऑप्शन मैंने आपकी नॉलेज के लिए बता दिया है। अब इसमें बात कर लेते हैं जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो देखिए। जस्ट इसके ऊपर आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा पोस्ट अप्रूवल। आपको देखते हो जो ग्रुप के अंदर पोस्ट अप्रूवल के लिए, एडमिन अप्रूवल के लिए बोलते हैं, वो यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। अगर admin and moderate can decide, जो भी इसका एडमिन होगा जो इस ग्रुप का, वही डिसाइड करेगा कौन लोग इसके ऊपर पोस्ट कर सकते हैं और कौन नहीं। ऑन और ऑफ का ऑप्शन है, अगर आप इसको ऑन कर दोगे तो बिना आपकी अप्रूवल के जो एडमिन है, जो भी Facebook Group का, कोई भी बंदा पोस्ट नहीं कर सकता, ना वीडियोज अपलोड कर सकता है। ये चीजें इस तरीके से आप कर सकते हो इसको ऑन और ऑफ। अब स्टार्टिंग में बिल्कुल नया Facebook Group है तो इसको हमेशा आपको ऑफ ही रखना है, क्योंकि जो चाहे इसके ऊपर वीडियोज अपलोड करो, पोस्ट करो, ये ग्रो हो जाता है, तब आपको एडमिन के अप्रूवल की जरूरत पड़ती है। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जैसे एडमिन अप्रूवल कभी भी आप इन फ्यूचर ऑन करोगे तो जो भी आपके पास जो अप्रूवल रिक्वेस्ट आएगी वो कहाँ से देख सकते हैं, जो भी पोस्ट है। यहाँ पे एक पेंडिंग पोस्ट करके ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। जो भी बंदे आपके ऊपर वीडियोज अपलोड करेंगे या रील्स अपलोड करेंगे आपके ग्रुप पे, यहाँ से जब तक आप उनको अप्रूव नहीं करोगे, ये सारी पोस्ट यहाँ पे फ्रेंड्स आपको पेंडिंग दिखाई देगी। बड़ी इजीली आप देख सकते हो। अभी यहाँ तो no pending post to review है क्योंकि ये बिल्कुल नया ही Facebook Group है। ये चीज़ें यहाँ से आप बड़ी इजीली कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूँ एक चीज़, इसमें आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चलते हैं, ये देखिए यहाँ तो हो ही गया। अब मैं आपको बता देता हूँ एक इसके अंदर आपको ये दिख रहा होगा, ये कैची टाइप का, जस्ट इस पर क्लिक करते हैं। और अब मैं इसके अंदर आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, ये देखिए, ये तो पेंडिंग पोस्ट वाला तो मैंने बता ही दिया, वहाँ पे भी आप बड़ी इजीली यहाँ से जब भी आपका ये Facebook Group grow हो जाए तो बड़ी इजीली यहाँ से आप पेंडिंग जो भी इसके ऊपर पोस्ट है वो देख सकते हैं, और आप उनको अप्रूव करोगे तो ही वो इसके ऊपर अपलोड हो पाएगी। ये ग्रुप रूल्स के बारे में आपने देखे होंगे, बहुत सारे ग्रुप के ऊपर आप विजिट करते हो तो रूल्स लिखे होते हैं कि इसके ऊपर, मैं बताता हूँ इसके बारे में। ये देखिए यहाँ से ये बोल रहा है कि आप 10 ग्रुप रूल ऐड कर सकते हो। बी काइंड एंड कर्टियस, मतलब आप इस पर अच्छे कंटेंट ही अपलोड करोगे। नो हेट स्पीच और बुलिंग, मतलब गाली गलोच वाले इस तरीके कंटेंट नहीं। रेस्पेक्ट एवरीवन, प्राइवेसी, ये आपको उसके प्रोफाइल के ऊपर दिखते हैं ग्रुप की पे जब आप विजिट करते हो। वो रूल्स दोस्तों यहीं से सेट करते हैं। ये देखिए इसमें आप वो ऑलरेडी उन्होंने जो बना रखे रूल्स वो तो अलग है, आप चाहो तो खुद का भी इसमें कुछ भी लिख सकते हो, या आपकी नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूँ। जैसे इसमें आप अलग से कोई अपना रूल लिख सकते हो। ये देखिए इसमें पूरी डिटेल से दोनों ऑप्शन है। मैं इसमें यहाँ नहीं लिख रहा अभी कुछ भी, मैं इनमें से ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। मान लो देखो जैसे बी काइंड एंड कर्टियस, मान लो ये हमको अपने Facebook Group की प्रोफाइल पे सेट करना है, ये दिखेगा व्यूअर्स को जो भी आपके ग्रुप पे विजिट करेंगे। तो बड़ी इजीली इसको यहाँ से सेलेक्ट करिए।
ये आपको दिख रहा होगा, ये welcome post में दिखेगा, मतलब उनको बिल्कुल जो विजिट करेंगे आप पे। बी काइंड एंड कर्टियस, इसमें यही लिख रहा है कि आप इस पर अच्छे कंटेंट अपलोड करना, गलत तरीके से अपलोड नहीं कर सकते। और जैसे इस पर रिव्यू पे क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ पे इसको पब्लिश पे आप करोगे तो ये पब्लिश हो जाएगा। ये बिल्कुल आपके जो प्रोफाइल है, जो Facebook Group की, उसके ऊपर शो होंगे। क्रिएट अनदर रूल, ये देखिए नो हेट स्पीच और बुलिंग, मतलब यहाँ से आप 10 रूल सेट कर सकते हो जो आपको अच्छा लगे। एक ये लिख देते हैं जैसे नो हेट स्पीच और बुलिंग। अभी यहाँ पे मैं कोई भी सेट नहीं कर रहा हूँ, ये आपकी नॉलेज के लिए चीज़ें मैं बता रहा हूँ सिर्फ। यहाँ से बड़ी इजीली आप कोई भी रूल सेट कर सकते हो। फ्रेंड्स अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं और ये देखो रूल सेट करना तो मैंने बता ही दिया, ये आपने देखे होंगे बहुत सारे Facebook Group पे जब विजिट करते हो तो दिखाई देते हैं कि आप इस पर अच्छे कंटेंट अपलोड करना, इस तरीके के गाली गलोच वाले या गंदे कंटेंट अपलोड नहीं कर सकते। इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन है दोस्तों, आप इनको अगर थोड़ा टाइम दोगे इसके अंदर विजिट करोगे तो आप बड़ी इजीली इनको सीख सकते हो। अब फ्रेंड्स थोड़ी सी बात कर लेते हैं और अब दोस्तों बात कर लेते हैं इससे इनकम की। Facebook Group आप बना के अर्न कैसे कर सकते हो। देखो तरीका मैंने आपको बता दिया एक Facebook Group कैसे बनाते हैं, इसकी जो जो टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट Settings थी वो सारी मैंने आपको बता दी। इसके अंदर अगर आप टाइम दोगे और जाके इसके अंदर थोड़ा सा भी टाइम इस पर स्पेंड करोगे, इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, बड़ी इजीली वहां से जाके आप इसको देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ इससे अर्निंग की। इसमें होगा क्या, अभी स्टार्टिंग में जैसे आपके इसके Facebook Group के ऊपर दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार या जब भी आपके मिलियंस में भी फॉलोअर्स होंगे, एक ना एक दिन होंगे अगर आप डेडिकेटेड होकर कंटिन्यूसली वर्क करोगे। क्योंकि जिन्होंने भी नए जितने भी Facebook Group आप देखते हो जिनके ऊपर मिलियंस में फॉलोअर्स हैं या लाखों में है, स्टार्टिंग में कभी इनके ऊपर ही जीरो थे। तो ये चीज़ें मैं आपके लिए बता दी है। आपका भी Facebook Group बहुत जल्दी से ग्रो हो सकता है अगर आप इस पर कंटिन्यूसली वर्क करोगे तो अच्छे अच्छे कंटेंट अपलोड करके। अब दोस्तों होता क्या है, इसे अर्निंग करने के तरीके क्या होता है, मान लो आपका Facebook Group अच्छे से ग्रो हो गया और उसके ऊपर ठीक ठाक फॉलोअर्स बढ़ गए, जैसे लाखों में हो गए या मिलियंस में हो गए। दोस्तों इसमें होगा क्या, जैसे ही आपका ये Facebook Group सही से ग्रो हो जाएगा तो जो व्यूअर्स होते हैं, जो क्रिएटर्स होते हैं, वो आपके Facebook Group को ज्वाइन करेंगे और उसके ऊपर वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट करेंगे। तो उस केस में आपको क्या करना है, वही रेस्ट्रिक्शंस वाली प्रॉब्लम लगानी है, एडमिन अप्रूवल वाली जो मैंने बताई थी। अगर इस तरीके से आपका Facebook Group grow हो जाता है और उसके ऊपर एडमिन अप्रूवल, तो जब तक दोस्तों आप उसको अप्रूव नहीं करोगे उसके ऊपर वो वीडियोज अपलोड नहीं कर सकते। अब इसका एडमिन अप्रूवल का मतलब यही होता है, आप उनसे बात कर सकते हो या वो खुद आपसे बात कर सकते हैं, चाहे व्हाट्सएप के थ्रू, चाहे ईमेल के थ्रू, चाहे फ़ोन नंबर के थ्रू। वो आपसे कहेंगे कि हम इसके ऊपर वीडियोज अपलोड करना चाहते हैं, दिन के चाहे दो वीडियो अपलोड करें चाहे तीन करो। आप मंथली बेसिस पे उनसे कुछ पैसों की डील कर सकते हैं, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, जो भी, ये डिपेंड टोटली आपके ऊपर करता है कितने रुपए में आप डील करते हो, तो उस हिसाब से वो डेली के पोस्ट अपलोड कर सकते हैं, वीडियोज अपलोड कर सकते हैं। मोस्टली तो दो या तीन ही वीडियो के लिए परमिशन होती है अपलोड करने की, ये होता है दोस्तों इससे अर्निंग करने का तरीका। अब दूसरा तरीका इसका क्या होता है, आप चाहे तो इसको रेंट पे भी दे सकते हो। मान लो इसके आपके कोई Facebook Group को रेंट पे लेना चाहता है, अगर ये अच्छा खासा ग्रो हो जाता है तो आप बैठ के उनके साथ बिल्कुल डील कर सकते हो, चाहे आप उनको एक महीने के लिए दे रहे हो, चाहे दस दिन के लिए दे रहे हो, चाहे पंद्रह दिन के लिए, वो डील आपके ऊपर ही डिपेंड करती है आप कितने पैसे उनसे लोगे कितने नहीं लोगे। ये होता है तरीका दोस्तों इसे अर्निंग करने का। और इसकी जो Settings थी उनके बारे में सारे के बारे में मैंने बता ही दिया है दोस्तों। इसको डिटेल वे में मैंने आप लोगों के साथ सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर ली है। आप बड़ी इजीली एक ऐसा ग्रुप बना सकते हो और उसको जल्दी से ग्रो भी कर सकते हो अगर अच्छे अच्छे कंटेंट अपलोड करोगे तो। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मेरे इस चैनल पे हमेशा आपको अच्छे अच्छे कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट ऑफ लक।